Hello dear student, Doubtnut की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज नया चैप्टर, और आज नया चैप्टर है अपना Control and Coordination, जिसे हिंदी में नियंत्रण एवं समन्वय कहा जाता है। ठीक है, इस पूरे चैप्टर में हमें अपने नर्व सेल्स के बारे में पढ़ना है, ब्रेन्स के बारे में पढ़ना है, रीढ़ की हड्डी के बारे में पढ़ना है और हमारी बॉडी के डेवलपमेंट के लिए हार्मोन्स रिस्पॉन्सिबल हैं उनके बारे में पढ़ना है। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम कि इस चैप्टर में हमें कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट तरीके से समझनी है उनके बारे में। ठीक है, तो एक यहाँ पर बहुत कॉमन टर्म है, ये कॉमन टर्म है आपका स्टिमुलस या फिर रिस्पॉन्स। यानी स्टिमुलस किसे कहते हैं एंड रिस्पॉन्स किसे कहते हैं, ये हमें पता होना चाहिए। अगर हम स्टिमुलस की बात कर रहे हैं तो बहुत सिंपल सी बात है कि आपके इन्वायरमेंट में, यानी आपके चारों तरफ जो इन्वायरमेंट मौजूद है उसमें अगर अचानक से कोई चेंज हो जाए तो उसे आप कहोगे स्टिमुलस। ठीक, और उस स्टिमुलस को टच करने, छूने या उसके प्रति आप जो रिस्पॉन्स देते हो उसे आप कहते हो प्रतिक्रिया। फॉर एग्जाम्पल, लिखा भी हुआ है आपके सामने बोर्ड पर कि पर्यावरण के अंदर, यानी आपके इन्वायरमेंट के अंदर किसी भी प्रकार का परिवर्तन जिसके प्रति आप कोई प्रतिक्रिया देते हो, रिस्पॉन्स देते हो, उसे स्टिमुलस कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके एनवायरनमेंट में रखा हुआ है एक गरम तवा, आपने जैसे ही उस गरम तवे को छुआ, झट से आप अपना हाथ हटा लोगे। तो गरम तवे को छूना क्या है? स्टिमुलस। और जैसे ही आपने अपना हाथ हटाया वो आपकी प्रतिक्रिया हो जाएगी। तो सेम प्रतिक्रिया किसे कहते हैं, रिस्पॉन्स किसे कहते हैं? किसी उत्तेजना यानी स्टिमुलस के प्रति हम जो कुछ भी रिस्पॉन्स देते हैं उसे हम उत्तेजना, सॉरी, प्रतिक्रिया या रिस्पॉन्स कहते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कि हमने लिखा क्या हुआ है, क्योंकि हम एग्जाम में लिखना भी होता है। तो स्टिमुलस यानी उत्तेजना की बात करें तो कह रहा है पर्यावरण में मौजूद कोई भी ऐसा चेंज जिसके प्रति हम क्या देते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं, उसे हम उत्तेजना यानी स्टिमुलस कहते हैं। ठीक, फिर वही बात है कि ये जो रिस्पॉन्स हमने दिया हुआ है उस रिस्पॉन्स को ही प्रतिक्रिया कहा जाता है। ठीक है, स्टिमुलस के प्रति जो भी रिस्पॉन्स हम देंगे, जैसे हमने हाथ हटा लिया, कांटा छूने पर भी हाथ हटा लिया, या फिर ये सारी चीजें जो हम कर रहे हैं कि गरम तवे को छू रहे हैं तो हाथ हटा ले रहे हैं, ये सारे जो रिस्पॉन्स दे रहे हैं वो सारे के सारे क्या है, प्रतिक्रिया, जिसे अंग्रेजी में रिस्पॉन्स कहते हैं। तो किसी उत्तेजना के प्रति हमारे शरीर में कुछ प्रतिक्रियाएं होती हैं, रिस्पॉन्स होता है, जिसे हम प्रतिक्रिया या रिस्पॉन्स कहते हैं। जैसे गरम तवे को छू करके अपना हाथ हटा लेना। अगर हम यहाँ को डायग्राम से समझें तो क्या कहेंगे, ये है आपका पहला कंडीशन, ये है आपका दूसरा कंडीशन।
अब मेरी बात ध्यान से सुनना। पहले कंडीशन में कोई एक लड़की है, वो ऐसी जगह से जा रही है जहाँ पर बहुत ज्यादा गंदगी पड़ी हुई है, तो ये लड़की बहुत ज्यादा बैड स्मेल वाले एरिया से होकर के गुजर रही है। अब ये बैड वाला जो स्मेल है, यानी इसके एनवायरनमेंट में जो चेंज है, लड़की के लिए एनवायरनमेंट में चेंज क्या हो गया, ये गंदी सुगंध, सॉरी दुर्गंध। तो ये बैड स्मेल जो है ये इनके एनवायरनमेंट की क्या है, एक चेंज है जिसे हम नाम देंगे स्टिमुलस, ठीक है। अब इसको जैसे ही कांटेक्ट में ये लड़की आई, इसने तुरंत अपना नाक ढक लिया और इसे हम कहेंगे रिस्पॉन्स, ठीक है। तो बैड स्मेल के संपर्क में आते ही लड़की ने तुरंत एक रिस्पॉन्स दिया और यही हमारा स्टिमुलस और रिस्पॉन्स होता है। ये पहला उदाहरण था। दूसरा क्या है, कोई एक लड़का है, उसने एक गरम प्लेट देखी और उसने उस पर हाथ रख दिया। तो इन्वायरमेंट में रखा हुआ वो गरम प्लेट क्या है, स्टिमुलस है। उस प्लेट को छू करके जब आपने अपना हाथ हटाया तो आप क्या दे रहे हो, रिस्पॉन्स दे रहे हो। तो जिस भी चीज के प्रति आप रिस्पॉन्स देते हो उसे आप स्टिमुलस कहते हो, और स्टिमुलस को ही छू करके आप कोई चीज क्या करते हो, प्रतिक्रिया व्यक्त करते हो, यानी रिस्पॉन्स देते हो। आई होप आपको समझ में आया होगा कि स्टिमुलस और रिस्पॉन्स क्या होते हैं। ओके, अब हमें यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पढ़नी है Control and Coordination में। तो कंट्रोल का क्या मतलब है और Coordination का क्या मतलब है। अब आपकी बॉडी को कब कितना काम करना है, किस तरीके से काम करना है, ये तो कंट्रोल प्रोसेस हो गया, ठीक है। लेकिन Coordination क्या है? अगर हम Coordination की बात करें, जिसे हिंदी में आप समन्वय कहते हो, ठीक है, तो Coordination प्रोसेस में आपकी बॉडी एक दूसरे के साथ समन्वय में चलती है। फॉर एग्जाम्पल, आपको अगर आगे बढ़ना है तो एक पैर आगे बढ़ेगा और पीछे वाला पैर जमीन को धक्का देगा, तभी आप आगे बढ़ोगे। ये प्रोसेस एक दूसरे के साथ समन्वय में होती है, यानी अगर आपका एक पैर दूसरे पैर के साथ Coordination में नहीं रहेगा तो आप गिर जाओगे, आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, ठीक है। अगर मैं चाहती हूँ कि मैं बोलते समय अपने हाथों को इस मूवमेंट में रखूं, तो हमारे ये जो दोनों हाथ है ये बिल्कुल Coordination में है। ऐसा नहीं है कि ये हाथ अपने आप घूमने लग गया, ये ये हाथ उठ ही नहीं रहा है, ठीक है। एक Coordination हमारी बॉडी में हमेशा बनती रहती है जिससे हमारी बॉडी कंट्रोल पोजीशन में रहती है, ठीक है। कैसे रहती है इसे ही हमें यहाँ पर पढ़ना है, ठीक। तो Coordination यानी जिसे आप समन्वय कह रहे हो, समन्वय एक ऐसी क्रिया है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसके जरिए आपकी बॉडी के जो पार्ट्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ मिलकर के काम करते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको देख पा रही हूँ, बोल पा रही हूँ और कुछ समझा पा रही हूँ, इसका मतलब हमारे ब्रेन ने क्या किया है, हमारी बॉडी को एक कंट्रोल और कोऑर्डिनेटेड पोजीशन में रखा है ताकि मैं आप तक चीजें पहुंचा पाऊं। अब ऐसा नहीं है कि मैं सामने बोल कुछ और रही हूँ, दिखा कुछ और रही हूँ और समझा कुछ और रही हूँ, तो ये Coordination तो नहीं होगा।
ठीक है, तो हर ह्यूमन की बॉडी में एक Coordination होता है जिससे कि सभी चीजों को वो बहुत ठीक ढंग से कंट्रोल पोजीशन में कर पाता है। अब ये कैसे कर पाता है वो देखेंगे। जो Coordination है यानी जो समन्वय है वो हमारी बॉडी में दो तरीके से होता है, ठीक है। इनके दो मुख्यतः क्या होते हैं, प्रकार होते हैं। पहला तो तंत्रिका समन्वय होता है जिसमें हम तंत्रिका तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और दूसरा जो समन्वय है उसे हम रासायनिक समन्वय कहते हैं और इसमें हम हार्मोन्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में हम तंत्रिका के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं सबसे पहले, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ भी लिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ अगर हम तंत्रिका के बारे में चीजें देखें, ठीक है, तो तंत्रिका तंत्र किसे कहते हैं? आपकी पूरी बॉडी में जितनी भी चीजें सूचनाओं के रूप में आ जा रही हैं वो कौन रेगुलेट कर रहा है? तंत्रिका तंत्र। अब ये तंत्रिका तंत्र के अंदर कौन सी कोशिका होती है? तंत्रिका कोशिका होती है, और तंत्रिका कोशिका को हम न्यूरॉन्स बोलते हैं। यानी अगर मैं तंत्रिका तंत्र की बात करूं तो तंत्रिका तंत्र की संरचना और तंत्रिका तंत्र का कार्य सारा का सारा एक प्रकार की कोशिका रेगुलेट करती है। अब ऐसा नहीं है कि संख्या में एक ही होगी, ये बहुत सारी होती हैं, और इन कोशिकाओं को हम बोलते हैं न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है? न्यूरॉन बोला जाता है या तंत्रिका कोशिका बोला जाता है। कहीं कहीं पर न्यूरॉन भी बोल देता है तो कंफ्यूज मत होइएगा, अंग्रेजी में तंत्रिका कोशिका को न्यूरॉन बोलते हैं, ठीक है। और दूसरा हमने यहाँ पर रासायनिक समन्वय पढ़ा था, तो इसमें तो हार्मोन्स के बारे में पढ़ना है, ओके। तो सबसे पहले हम तंत्रिका समन्वय स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक। तंत्रिका समन्वय में हमने यहाँ पर तंत्रिका कोशिका के बारे में पढ़ना है, क्योंकि तंत्रिका तंत्र के सारे के सारे काम कौन कर रहा है? तंत्रिका कोशिका कर रही है। और तंत्रिका कोशिका ही इनकी संरचना और इनके कार्यों को पूरा कर रही है। तो तंत्रिका कोशिका को एक और नाम देते हैं न्यूरॉन, भूलिएगा मत। तो न्यूरॉन जो होता है तंत्रिका तंत्र की संरचना भी बना रहा है, यानी स्ट्रक्चर भी बना रहा है और काम भी कर रहा है। इस वजह से न्यूरॉन को तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कहते हैं। क्लियर हो रही है बात? तंत्रिका तंत्र को क्या कहते हैं? संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कहते हैं। अब देखो, न्यूरॉन्स जो होते हैं ये मानव के शरीर में सबसे लंबी कोशिका है। मुझे लगता है कि आपको नाइन्थ क्लास में ये बताया गया था, ठीक। आपकी बॉडी में अगर सबसे लंबी कोशिका की बात करें, ठीक, लंबी कोशिका आपकी बॉडी में कौन है? न्यूरॉन। लेकिन अगर मैं आपकी बॉडी में सबसे बड़ी कोशिका की बात करूं ठीक, तो बॉडी की सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वो होता है अंडाणु यानी एग सेल। और बॉडी की सबसे छोटी कोशिका की बात करें तो मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका को हम बोलते हैं शुक्राणु। आई होप आपको ये सारी चीजें पता है। ओके, तो यहाँ पर क्या लिखा है, ये जो तंत्रिका तंत्र में मौजूद है कोशिका, जिसे तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन्स कह रहे हैं, यह आपकी बॉडी की सबसे लंबी कोशिका है, ठीक है। और यही तंत्रिका कोशिका सारे काम भी कर रही है तंत्रिका तंत्र के और इनके स्ट्रक्चर्स को भी बना रही है। ओके, अब हमें इनके पार्ट्स के बारे में पढ़ना है एंड इसका डायग्राम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। तो न्यूरॉन्स जिसे आप तंत्रिका कोशिका कह रहे हो, ये बना किसका है देख लेते हैं। न्यूरॉन्स के तीन भाग हमने डिसाइड कर लिए हैं। बीच वाले भाग को साइटॉन या सोमा या कोशिका शरीर कहते हैं, फिर डेंड्रॉइड होता है और एक्सॉन होता है। ये तीन भागों में हमने इनको बांट लिया है। तो अगर हम न्यूरॉन किससे बना होता है की बात करें, तीन भाग से मिलकर बना होता है। पहला भाग हमने बोला है साइटॉन, सोमा या कोशिका शरीर। साइटॉन, सोमा, कोशिका शरीर तीनों एक ही नाम है। अंग्रेजी में यहाँ पर सेल बॉडी अगर लिख दिया जाता तो चार नाम हो जाते। क्या क्या है? साइटॉन, कोशिका शरीर और सोमा। ये सारे किसके नाम है? आपके बीच वाले तंत्रिका कोशिका के भाग के, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो ये बड़ा वाला जो भाग आपको दिख रहा है, ये है आपका कोशिका काय, जिसे आप सोमा भी बोलते हो और साइटॉन भी बोलते हो। अब एक चीज याद रखना, इनके बीच में क्या होता है? केंद्रक होता है। यानी तंत्रिका कोशिका का केंद्रक कहां पे मौजूद है? कोशिका काय में। इनकी कोशिका काय से बहुत ज्यादा शाखाओं जैसी संरचना निकलती है, जिसे आप डेंड्राइट्स या फिर हिंदी में द्रुमिका कहते हो। तो डेंड्राइट्स को हिंदी में क्या कहते हैं? द्रुमिका कहते हैं, ठीक है। और ये शाखा जैसी संरचना है, यानी पेड़ों की जैसे ब्रांचेस निकलती हैं वैसी ही संरचना है। अब देखो, कोशिका काय से रैकेट जैसा, टेनिस के रैकेट जैसा एक स्ट्रक्चर निकला है। ये देखो, ये दिख रहा है टेनिस के रैकेट जैसा स्ट्रक्चर, और इस डंडे जैसे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एक्सॉन, जिसे हिंदी में तंत्रिकाक्ष लिखा गया है। तो एक्सॉन को हिंदी में बोलते हैं तंत्रिकाक्ष। तो बात समझ में आ रही है, हमारी तंत्रिका कोशिका के तीन भाग, बीच वाला सबसे बड़ा भाग कोशिका काय, उनसे बहुत सारी शाखाएं निकलती हैं जिसे डेंड्राइट्स कहते हैं, और कोशिका काय से एक लंबी छड़ी जैसी संरचना निकलती है जिसे एक्सॉन या तंत्रिकाक्ष कहा जाता है। ठीक, अब हम इसके बारे में डिटेल कैसे लिखेंगे ये भी देख लेते हैं। यहां पर तंत्रिका कोशिका का एक स्ट्रक्चर है और ये इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, हमें बनाना है। हमने बोला तंत्रिका कोशिका के कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। तीन भाग में पहला भाग हमारा है कोशिका काय, और कोशिका काय में केंद्रक होती है जो इनके सभी कार्यों का नियंत्रण करती है। यानी किस तंत्रिका कोशिका को कितना काम करना है कौन देखेगा? इनका केंद्रक। केंद्रक किसके अंदर है? कोशिका काय के अंदर। कोशिका काय से ये जो ब्रांचेस निकली हुई हैं इसे हम कहते हैं द्रुमिका। ये दूसरा पार्ट है, इसे अंग्रेजी में डेंड्रॉइड्स कहते हैं। ठीक है, कोशिका काय से लंबी रॉकेट सॉरी रैकेट जैसी एक संरचना निकली हुई है और इस संरचना को हम नाम देते हैं एक्सॉन यानी तंत्रिकाक्ष। ये तीसरी संरचना है, अंग्रेजी में इसे एक्सॉन कहते हैं। ठीक है, ओके। अब इसको लिखेंगे कैसे? मैं बार-बार कह रही हूं डायग्राम याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकता है तो इसको कॉपी पे भी आपको बनाना है। ठीक, सोमा को हम कोशिका शरीर या फिर एक और नाम दे देते हैं साइटॉन। ठीक, ये पहला भाग है तंत्रिका कोशिका का। दूसरा भाग होता है तंत्रिका कोशिका का एक्सॉन, जो कि सोमा से निकला हुआ रैकेट जैसा स्ट्रक्चर है, और ये एक्सॉन विद्युत आवेगों को कोशिका के शरीर से दूर संचालित करता है। यानी एक बार कोई सिग्नल आ गया इलेक्ट्रिकल फॉर्म में तो उसको दूसरे कोशिका तक भेजने का काम कौन करेगा? एक्सॉन करेंगे। फिर है हमारा डेंड्रॉइड, ये तीसरा स्ट्रक्चर है, ब्रांचेस जैसा होता है, शाखा जैसा होता है, और ये क्या करता है? सिग्नल्स को पकड़ने का काम करता है। ठीक है, तो अन्य न्यूरॉन से सिग्नल्स को पकड़ने का काम करता है डेंड्रॉइड्स। ठीक, अब एक चीज और समझो, ऐसा तो है नहीं कि सारी कोशिकाएं तंत्रिका की एक मतलब फ्रीली घूम रही हैं, ये एक दूसरे से कनेक्टेड यानी जुड़ी हुई होती हैं। तो एक तंत्रिका कोशिका दूसरी तंत्रिका कोशिका से एक भाग की मदद से जुड़ी होती है जिसे हम कहते हैं सिनेप्स। ठीक है, तो हम बात करें कि अगर हम यहाँ पर एक तंत्रिका कोशिका बना रहे हैं तो यहाँ पर दूसरी तंत्रिका कोशिका दोनों से जुड़ी होती है, इस भाग को हम सिनेप्स कहते हैं।
ये भी याद रखना, कभी-कभी पूछ लेता है सिनेप्स क्या होता है। सिनेप्स एक जंक्शन है जो एक तंत्रिका कोशिका को दूसरी तंत्रिका कोशिका से जोड़े रखता है। ठीक है, तो इतने भाग आई होप आपको समझ में आए होंगे। अब आपको यहाँ पर यह पता करना है कि कौन से भाग में क्या-क्या पाया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम न्यूरॉन्स के भाग में पहली हेडिंग डालेंगे कोशिका काय या सोमा या साइटॉन। ठीक है, तो कोशिका काय, सोमा या साइटॉन की बात करें तो यहाँ पर उसको अंग्रेजी में सेल बॉडी लिख दिया गया है। इसको हम बोल देते हैं ये है साइटॉन या फिर कोशिका काय या फिर सोमा बोलते हैं इनको। ठीक है, और ये सबसे बीच का पार्ट होता है तंत्रिका कोशिका का। अब समझो, इस तंत्रिका कोशिका के बीच के भाग से, जिसे आपने सोमा कहा हुआ है, बहुत सारी शाखाएं निकलती हैं जिसे हम कहते हैं डेंड्राइट्स। तो डेंड्राइट्स जो होते हैं ये शाखा जैसी संरचना होते हैं जो दूसरे न्यूरॉन से संदेश को प्राप्त करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक न्यूरॉन के पास कोई इंफॉर्मेशन है, इस इंफॉर्मेशन को दूसरा न्यूरॉन कैसे लेगा? ये लेता है डेंड्राइट्स की मदद से। ये शाखाएं एक दूसरे के पास में आ जाती हैं, जिनसे क्या होती है, इंफॉर्मेशन को एक न्यूरो डेंड्राइट से दूसरे डेंड्राइट्स में क्या किया जाता है, भेज दिया जाता है। तो डेंड्राइट शाखा जैसी संरचना है जो न्यूरॉन से संदेश प्राप्त करती हैं और कोशिका शरीर तक इनको पहुंचा देती हैं। ठीक, अब समझो, एक न्यूरॉन से संदेश दूसरे न्यूरॉन में डेंड्राइट्स लेकर आए और इसको इन्होंने कोशिका काय तक पहुंचा दिया। कोशिका काय के पास नाभिक मौजूद है, यानी क्या मौजूद है, केंद्रक मौजूद है। अब ये केंद्रक जो है उस सूचना को क्या करेगा, पढ़ने का काम करेगा, देखने का काम करेगा कि वो सूचना सही तरीके से जाएगी, कैसे जाएगी, उसको मॉडिफिकेशन की जरूरत है या फिर सारे काम को देखने का काम कौन करेगा, केंद्रक। तो जो इंफॉर्मेशन आई उसको देखने का काम करेगी केंद्रक, उसके बाद उसको सही लगेगा तो उस सूचना को वो किसमें भेज देगी, एक्सॉन में। ठीक है, अब एक्सॉन में वो इलेक्ट्रिकल के फॉर्म में दौड़ती है और एक्सॉन के एंड से दूसरे न्यूरॉन में चली जाती है। ठीक, तो एक कोशिका ने डेंड्राइट से सूचना ली सूचना को कोशिका काय में भेज दिया। कोशिका काय के पास केंद्रक के साथ साथ बाकी भी ऑर्गेनल्स होते हैं, जैसे गोल्जी काय, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि एनर्जी इनको चाहिए तो माइटोकॉन्ड्रिया भी होगा। तो ये सारे कोशिकांग इनके पास है। केंद्रक ने सूचना को अच्छे से पढ़ा, समझा, फिर इसको एक्सॉन में दौड़ा देगा कि आप इसको इलेक्ट्रिकल फॉर्म में ट्रांसफर कराइए। अब एक्सॉन इनको अपने अंदर से ले जाकर के दूसरे न्यूरॉन तक भेज देता है और एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन का जो जोड़ है उसे हम सिनेप्स कहते हैं। तो इसी तरीके से सिग्नल्स एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में ट्रांसफर होते रहते हैं। ठीक है, सिग्नल्स इसी तरीके से ट्रांसफर होते हैं। एंड ये जो क्वेश्चन है कि तंत्रिका कोशिका की संरचना और उनके क्या काम है वो लिखिए, तो इसी तरीके से आप लिखोगे संरचना आपकी ये रही, कितने भाग होते हैं ये रहे, और उन भागों में क्या-क्या काम होता है यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन तो हमने पढ़ लिया, अब हम यहाँ पर दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने जाएंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्रतिवर्ती क्रिया कहा जाता है। ठीक है, अब एक चीज और बताओ, कुछ ऐसे आपकी बॉडी में रिस्पॉन्स होते हैं जो आपकी मर्जी के बिना हो जाते हैं, आपको पता भी नहीं लगता, आप अपने आप वो काम कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपकी फेस के पास अचानक से कोई हाथ आगे आए, ठीक है, तो आप क्या करोगे, तुरंत अपनी आंखें बंद कर लोगे और अपना हाथ ऐसे कर लोगे। ठीक है, तो ये आपकी बॉडी में अपने आप आपको बचाने के लिए किया गया काम किया है। इसी काम को हम बोलते हैं प्रतिवर्ती क्रिया, यानी ऐसी क्रिया जो आपकी इच्छा के बिना हो, जिसमें आपका दिमाग नहीं लगता, सिर्फ आपके स्पाइनल कॉर्ड भाग लेते हैं, यानी रीढ़ की हड्डी भाग लेती है, इस क्रिया को हम प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। ठीक, तो प्रतिवर्ती क्रिया की बात करें तो जितने भी उत्तेजनाएं हैं, यानी एटमॉस्फेयर में कोई चेंज, जैसे कि आपने गरम तवे को जैसे ही छूते हो तुरंत हाथ हटा लेते हो, दिमाग विमाग कुछ नहीं लगाना होता। ठीक, तो ये क्रिया क्या है, प्रतिवर्ती क्रिया, यानी गरम तवा उत्तेजना है, जैसे ही हमने उसको छुआ अचानक से हम क्या करते हैं, एक प्रतिक्रिया देते हैं और वो प्रतिक्रिया हमारी इच्छा के हिसाब से काम नहीं करती है। ठीक, अगर हम सोचें कि गरम तवा छू रहे हैं, दिमाग पहले कैलकुलेट करेगा, फिर डिसाइड करेगा कि हाथ हटाना है नहीं हटाना है, तब तक तो कांड हो जाएगा, हाथ जल जाएगा। तो इसी वजह से बॉडी में कुछ ऐसे भी रिस्पॉन्स होते हैं जिसमें आपका दिमाग इन्वॉल्व नहीं होता, सिर्फ रीढ़ की हड्डी इन्वॉल्व होती है, और इस तरीके की क्रिया को हम अनैच्छिक तरीके की क्रिया बोलते हैं और ये होती है प्रतिवर्ती क्रिया।
ठीक, इसमें क्या होता है? इसमें कोई भी तरीके से आपका दिमाग नहीं इन्वॉल्व होगा, अपने आप ये प्रोसेस आप दिखाओगे, काम करोगे। अब देखो, प्रतिवर्ती जो क्रिया होती है, ये क्रिया बहुत ही तरी, जल्दी तरीके से होती है। आपने देखा भी है, जैसे ही गरम प्लेट को आप छूते हो, आप तुरंत अपना हाथ हटा देते हो, ठीक है, बिल्कुल भी एक सेकंड का भी समय नहीं लगता। तो बहुत जल्दी होने वाली क्रिया होती है, तो बहुत तेजी से होती है। सेकंड पॉइंट ये आपको समझ में ही आ रहा होगा। थर्ड लिखा हुआ है, प्रतिवर्ती क्रिया को पूर्ण होने वाले भाग को प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। यानी गरम तवे पे हाथ रखना और हाथ को हटाने से जितना भी हमने काम किया है उस पूरे प्रोसेस को प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। ठीक, नेक्स्ट कह रहा है, इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए जो भी तंत्रिका कोशिका इन्वॉल्व होती है उनके दो भाग होते हैं, एक जो संदेश ले जाएगी और एक जो संदेश ले आएगी। ठीक, जो संदेश ले जाती है उसे संवेदी न्यूरॉन कहते हैं। ठीक है, अभिवाही तंत्रिका भी इसे कह दिया जाता है, रिसेप्टर इसको कह लेते हैं क्योंकि रिसीव कर रही है। जो सिग्नल को ले आती है कि अब आपको रिस्पॉन्स देना है, उसको आप मोटर न्यूरॉन या फिर अपवाही तंत्रिका या फिर आप कह सकते हो कि ले आने वाला ये क्या है, तंत्रिका कोशिका है। ठीक, तो ध्यान से समझो, ऐसी क्रिया जो आपकी इच्छा के विरुद्ध होती है, बहुत तेजी से होती है और अपने आप होती है, उसे प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। इसमें आपका दिमाग इन्वॉल्व नहीं होता, रीढ़ की हड्डी इन्वॉल्व होती है। ठीक है, प्रतिवर्ती क्रिया में उत्तेजना के प्रति तुरंत प्रतिक्रिया दे दी जाती है, कुछ भी सोचा समझा नहीं जाता। दो प्रकार के तंत्रिका कोशिका यहाँ पर इन्वॉल्व हो रही है। एक तंत्रिका कोशिका संदेश ले जाएगी जिसे आप रिसेप्टर कहते हो या फिर संवेदी न्यूरॉन। एक तंत्रिका कोशिका संदेश ले आएगी कि क्या काम करना है और उसे आप मोटर न्यूरॉन या फिर अपवाही तंत्रिका कहते हो। अब एक चीज समझो, डायग्राम। यहां पर मोमबत्ती है, ठीक, और मोमबत्ती के ऊपर हमने अपना हाथ रख दिया। हम हाथ को तुरंत ऐसे हटा लेते हैं, दिख रहा है, तो हमें बिल्कुल भी कम समय लगा है। यहां पर आप बोलोगे समय बहुत ही ज्यादा कम लगा है। और ये क्रिया कैसी है, अपने आप हो रही है। और ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ये है आपकी रीढ़ की हड्डी, ठीक है, तो ये रीढ़ की हड्डी के द्वारा रेगुलेट हो रही है। आपने तुरंत अपना हाथ हटा लिया, यानी ये नीली वाली जो लाइन है इसने रीढ़ की हड्डी को संदेश दिया कि भाई यहाँ पर कोई गरम चीज है।
आपकी रीढ़ की हड्डी ने ये पीले वाले तंत्रिका कोशिका से रिस्पॉन्स दिया, यानी प्रतिक्रिया दिया, वो भी तुरंत, और इसे ही हम कहते हैं मोटर न्यूरॉन। और ये वाला जो न्यूरॉन जो संदेश ले जा रहा है, इसे हम कहते हैं संवेदी न्यूरॉन। ठीक, तो अब हमें प्रतिवर्ती चाप का डायग्राम बनाना होगा, और वो प्रतिवर्ती चाप का डायग्राम बनाने से पहले एक फ्लो चार्ट समझ लेते हैं। ठीक, सपोज कि यहां पर कोई क्या है, गर्म प्लेट है, और गर्म प्लेट पर हमने अपना हाथ रख दिया। ठीक, जैसे ही हम इस पे अपना हाथ रखेंगे, एक तंत्रिका कोशिका तुरंत एक्टिव हो जाएगी, जिसे हम संवेदी तंत्रिका कोशिका कहते हैं, अंग्रेजी में रिसेप्टर कहते हैं। अब इसने तुरंत ही सिग्नल को कहां पर भेज दिया? ये आपका स्पाइनल कॉर्ड है, यानी ये आपकी रीढ़ की हड्डी है। ठीक है, यानी सिग्नल पहुंच चुका है रीढ़ की हड्डी में। रीढ़ की हड्डी के पास एक तरीके का और भाग होता है जिसे इंटरन्यूरॉन कहते हैं, और ये संवेदी तंत्रिका कोशिका से आए सूचना को मोटर न्यूरॉन में भेजने का काम करती है। तो ये इंटरन्यूरॉन संवेदी न्यूरॉन को मोटर न्यूरॉन में भेजने का काम करती है। किस चीज को? सूचना को। अब भाई इंटरन्यूरॉन ने तुरंत एक रिस्पॉन्स भेज दिया मोटर न्यूरॉन के जरिए। ठीक है, अब इस मोटर न्यूरॉन ने तुरंत हमारे हाथ को क्या कर दिया, यहां से हटा लिया। ठीक, अब मैं बता रही हूं तो ये बहुत लंबा प्रोसेस लग रहा है, लेकिन एक सेकंड से भी कम समय लगता है इसमें। ठीक है, तो क्या कितनी प्रोसेस बहुत जल्दी हो जा रही है। जैसे ही गरम तवा छुआ, संवेदी न्यूरॉन ने सूचना रीढ़ की हड्डी में भेज दी। रीढ़ की हड्डी में एक और भाग होता है जिसे इंटरन्यूरॉन कहते हैं। ये संवेदी न्यूरॉन की सूचना को मोटर न्यूरॉन में भेजेगा कि भाई अब रिस्पॉन्स दिखाओ। मोटर न्यूरॉन तुरंत अपना रिस्पॉन्स दिखाएगा, हम हाथ हटा लेंगे। ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है इसे प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। ठीक, डायग्राम आएगा एग्जाम में बनाने के लिए, ऐसे बनाना है। ठीक है, ओके। तो यहां पर देखो क्या रखा हुआ है, कोई गरम बर्तन है। गरम बर्तन पर क्या कर दिया हमने, गरम चीज को छू दिया, तो हमारी स्किन में क्या है, रिसेप्टर है, इसने सिग्नल को रिसीव कर लिया। अब गरम चीज हमने छू दी तो फटाफट संवेदी तंत्रिका कोशिका सूचना को कहां पर ले जाएगी, मेरु रज्जु में, यानी स्पाइनल कॉर्ड में। ठीक है, अब यहां पर संदेश तुरंत ही क्या हो जाएगा, एक तरीके से किसमें बदल जाएगा, रिस्पॉन्स में बदल जाएगा, प्रतिक्रिया में बदल जाएगा। तो तुरंत ही हम इसके लिए रिस्पॉन्स देंगे प्रेरक तंत्रिका कोशिका या मोटर तंत्रिका कोशिका के द्वारा, और हम तुरंत यहाँ से अपना हाथ हटा लेंगे। तो ये प्रोसेस आपका है प्रतिवर्ती चाप, ठीक, कि गर्म चीज को छूते ही हमने क्या किया, अपने हाथ को हटा लिया। ये जो पूरा प्रोसेस है ये प्रतिवर्ती क्रिया है। इस प्रतिवर्ती क्रिया को करने के लिए जो भी हमने सिस्टम बिठाया है उसे प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। फिर से समझो, कोई गरम प्लेट है, गरम प्लेट को छूने पर हम बिना सोचे समझे अपना हाथ हटा लेते हैं। कैसे हटा लेते हैं? जैसे ही हमने गरम चीजों को छुआ, हमारे हाथ में एक तंत्रिका कोशिका है जिसका नाम है संवेदी तंत्रिका कोशिका। संवेदी तंत्रिका कोशिका सूचना को तुरंत रीढ़ की हड्डी में ले जाएगी। रीढ़ की हड्डी एक और रिस्पॉन्स जनरेट करेंगी, किसको? मोटर तंत्रिका कोशिका के द्वारा, और मोटर तंत्रिका कोशिका तुरंत वहां से हमारा हाथ हटवा देगी। ठीक है, इस पूरी प्रक्रिया में दिमाग का कोई रोल नहीं है, क्योंकि अगर दिमाग का यहाँ पर रोल हो गया तो ये प्रोसेस करने में बहुत समय लग जाएगा और हो सकता है कि हमारा हाथ जल जाए। ठीक है, तो इसी वजह से हमारी बॉडी में कुछ ऐसी क्रियाएं होती हैं जहां पर हम दिमाग से नहीं सोचते, प्रतिवर्ती क्रिया जिसे कहते हैं, हम सडन रिएक्शन देते हैं, जैसे कि हम अपने हाथ को तुरंत हटा ले रहे हैं, अपनी आंखों को तुरंत बंद कर ले रहे हैं। ये सारे रिएक्शन हमारे रीढ़ की हड्डी से कंट्रोल होती है। ठीक है, एग्जाम में इसको कैसे लिखना है वो भी देख लेते हैं। सबसे पहले रिसेप्टर यानी संवेदी तंत्रिका कोशिका द्वारा हमने उत्तेजना को क्या कर लिया, ग्रहण कर लिया। उसके बाद ये जो उत्तेजना हमने ग्रहण करी है किससे, संवेदी अंग के द्वारा, जैसे कि हमारा त्वचा है, हम इस उत्तेजना को कहां पर भेज देंगे, मेरु रज्जु में, जिसे आप अपना स्पाइनल कॉर्ड भी कह सकते हो, रीढ़ की हड्डी वाला भाग। ठीक, अब मेरु रज्जु में एक और स्ट्रक्चर होता है जिसे इंटरन्यूरॉन या रिले न्यूरॉन कहते हैं। ये रिले न्यूरॉन संवेदी न्यूरॉन की सूचना को मोटर न्यूरॉन में भेज देता है। ठीक है, उसके बाद मोटर न्यूरॉन एक रिस्पॉन्स जनरेट करेगा, एक सिग्नल भेजेगा कि भाई यहां से अब हमें हमारा हाथ हटा लेना है। तो मोटर न्यूरॉन तुरंत ही संकेत भेजता है और हम तुरंत ही तुरंत उस जगह से अपना हाथ हटा लेते हैं। तो इस प्रक्रिया को हम पूरा का पूरा क्या कहते हैं, प्रतिवर्ती चाप। एग्जाम में ऐसे ही आता है, ऐसे ही लिखना है। ठीक है, तो प्रतिवर्ती क्रिया यही होती है। तो यहाँ आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि तंत्रिका कोशिका की संरचनात्मक और कार्यात्मक कोशिका को क्या कहते हैं या इकाई क्या होती है, आप बोलोगे न्यूरॉन। ठीक, फिर न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पूछ सकता है तो आप बोलोगे न्यूरॉन के तीन भाग होते हैं, कोशिका काय, डेंड्रॉइड्स और एक्सॉन। ठीक, कोशिका काय बीच वाला भाग, बड़ा भाग जिसके पास केंद्रक है। कोशिका काय से बहुत सारी शाखाएँ निकली हैं जिसे डेंड्रॉइड्स कहते हैं। कोशिका काय से डंडे जैसी एक स्ट्रक्चर निकली है जिसे हम एक्सॉन कहते हैं। और एक्सॉन की एंड पर जब तंत्रिका कोशिका दूसरी तंत्रिका कोशिका से जुड़ती है उसे हम सिनेप्स कहते हैं। ठीक है, फिर हमने पढ़ा प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है। प्रतिवर्ती क्रिया भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जो भी टॉपिक्स हमने बताए बिल्कुल याद रखिएगा। प्रतिवर्ती चाप क्या होता है, डायग्राम कैसा है ये भी दिखा दिया है मैंने। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यहाँ पे खत्म होते हैं। अब हम यहाँ पर तंत्रिका तंत्र के पूरे के पूरे भाग को कंफर्मली पढ़ेंगे और आपको मैं यहाँ पर थोड़ी सी चीजें बताऊँगी कि तंत्रिका तंत्र के कितने भाग होते हैं। दो। पहला भाग केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, दूसरा भाग परिधीय तंत्रिका तंत्र। यानी आपकी बॉडी में ऐसा तंत्रिका तंत्र जो बीच में मौजूद है उसे आप सेंट्रल नर्वस सिस्टम कहोगे। बीच में कौन-कौन मौजूद है? आपका दिमाग, ठीक है, आपका मस्तिष्क और आपकी रीढ़ की हड्डी। ये बीच में है आपकी बॉडी के। आप ध्यान से देखोगे तो ब्रेन और रीढ़ की हड्डी एक लाइन में है, यानी आपकी बॉडी के बीच वाले पोर्शन में है। इसी वजह से इसे हम केंद्रीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं। और ब्रेन और आपके रीढ़ की हड्डी के किनारे जितनी भी तंत्रिका कोशिका फैली हुई हैं, यानी आपकी बॉडी को घेरे हुए हैं, उसे आप परिधीय तंत्रिका तंत्र कहोगे। ठीक, तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जिसे सीएनएस कहा जाता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम कहा जाता है, इन शॉर्ट इसको सीएनएस कहते हैं। और परिधीय तंत्रिका तंत्र को पीएनएस कहते हैं, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ठीक, तो सेंटर पार्ट पे सेंट्रल नर्वस सिस्टम और किनारे के पार्ट पर पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ठीक, सेंट्रल नर्वस सिस्टम के दो भाग होते हैं, पहला भाग होता है मस्तिष्क और दूसरा होता है मेरुरज्जु। ठीक, मस्तिष्क के कितने भाग होते हैं? अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, जो कि अगली क्लास में हम पढ़ने वाले हैं। ब्रेन के तीन भाग, अग्र, पश्च और मध्य मस्तिष्क, जिसमें से अग्र मस्तिष्क सबसे बड़ा भाग होता है, मध्य मस्तिष्क कनेक्शन बिठाकर रखता है अग्र और पश्च के बीच में, पश्च मस्तिष्क से हमारी रीढ़ की हड्डी निकलती है। फिर हम स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरु रज्जु के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कैसा स्ट्रक्चर होता है, क्या होता है। फिर हम इधर घूम जाएँगे परिधीय तंत्रिका तंत्र की तरफ, क्योंकि हमने केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पढ़ लिया होगा। परिधीय तंत्रिका तंत्र में भी हम दो भाग में पढ़ेंगे, एक तंत्रिका तंत्र जो अपने आप सारा का सारा काम कर लेगी, कुछ भी हमें ब्रेन की जरूरत नहीं है यहाँ पे, उसे हम ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कहते हैं, जिसके दो भाग हैं, अनुकंपी, परानुकंपी। फिर हम पढ़ेंगे एक्शीय तंत्रिका तंत्र, जिसे हम अपनी इच्छा से काम कराते हैं, जैसे हमारी मर्जी है कि हमें हाथ हटाना है, नहीं हटाना है या क्या करना है, अपनी इच्छा से जो हम काम करेंगे उसे हम एक्शीय तंत्रिका तंत्र कहेंगे। इसमें सेंसरी नर्व्स भी आ जाएंगी और मोटर नर्व्स भी आ जाएंगी। अभी घबराने की जरूरत नहीं है, ये सारी की सारी चीजें हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम जो क्लास स्टार्ट करेंगे उसमें केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पढ़ना शुरू करेंगे, यानी ऐसी तंत्रिका तंत्र जो आपकी बॉडी के केंद्र में उपस्थित है, यानी सेंटर में उपस्थित है। सेंटर में आपकी बॉडी के कौन-कौन उपस्थित है? आपका ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, यानी कि रीढ़ की हड्डी वाला भाग, ये दोनों आपकी बॉडी में बीच में उपस्थित है और ये सारे पार्ट हैं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के, ठीक है। तो यहां पर आपको एक डायग्राम भी दिख रहा होगा। ऊपर के साइड में आपका क्या है? ब्रेन है और ये है आपका स्पाइनल कॉर्ड। और इसको ध्यान से अपनी बॉडी में सोचने की कोशिश करो तो ये आपके बीच में उपस्थित है बॉडी के, इसी वजह से सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में हम इसे पढ़ेंगे। तो क्लास स्टार्ट जब हम करेंगे अगली, तो उसमें हम मस्तिष्क के भाग सारे पढ़ेंगे, उनके काम पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड रीढ़ की हड्डी के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही रहने देते हैं। Control and Coordination का आज का ये जो लेक्चर था बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इसको मिस मत करिएगा आप लोग। अगली क्लास में हम ब्रेन और उसके पार्ट्स और स्पाइनल कॉर्ड पढ़ेंगे। Okay, thank you so much guys.